हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? तो आज मैं आपके साथ बेसन की एक बहुत ही टेस्टी सी रेसिपी शेयर करूंगी, जिसे आप महीनों तक स्टोर कर सकते हैं। बनाने का बिल्कुल नया तरीका है। इससे पहले भी शायद आपने कई बार इस रेसिपी को घर पर बनाया होगा, पर I am sure इस तरह कभी नहीं बनाया होगा। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी करते हुए देख लेते हैं कि आज हम क्या बनाने वाले हैं। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पे लेंगे एक बड़े साइज़ का बर्तन और उसके ऊपर रखेंगे इस तरह की छलनी और उसमें हम डालेंगे 1 कप भर के बेसन। तो यहाँ पे बेसन को छानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपका बेसन पहले से भी छना हुआ रखा है तो भी आप इसे ज़रूर छान लें। तो यहाँ पे इस रेसिपी में मैंने 2 कप बेसन का यूज़ किया है। तो पहले जब 1 कप बेसन छन जाएगा अच्छे से, उसके बाद हम दूसरा कप बेसन भी इसमें ऐड कर देंगे। तो बस अब इसे भी इसी तरह अच्छे से दबा दबा के हम छान लेंगे। तो आज की जो ये रेसिपी है फ्रेंड्स, बहुत ही ज़्यादा इजी है। आपको इसमें बिल्कुल भी मेहनत नहीं करनी पड़ती है, वरना जब ये रेसिपी हम बनाते हैं दूसरी तरह से तो उसमें हमें घंटों लग जाते हैं। तो देखिए यहाँ पे झटपट से मैंने इसे छान लिया है और उसके बाद हम यहाँ पे डालेंगे 1/4 कप सूजी। तो सूजी भी आप इसमें ज़रूर डालें, इससे जो हमारी रेसिपी बनेगी वो थोड़ी सी दानेदार बनेगी, जिससे कि खाने में बहुत अच्छी लगेगी। साथ में ही डाल दिया है मैंने थोड़ा सा हल्दी पाउडर, क्योंकि हल्दी डालने से रेसिपी में थोड़ा सा कलर भी आ जाएगा और हल्दी जो है वो एंटीबायोटिक भी होती है, तो इस मौसम में अच्छी भी रहती है। तो साथ में ही डाल देंगे 1 चम्मच भर के हम शुद्ध देसी घी। और अब सभी को पहले अच्छे से यहाँ पे हमें मिक्स करना है। चाहे तो आप हाथों की मदद से इसे मिक्स करें या फिर चम्मच की मदद से। तो यहाँ पे मैंने चम्मच को हटा दिया है और सबसे पहले इन्हें हाथों से ही अच्छे से मिक्स करूँगी। उसके बाद हम इसमें थोड़ा-थोड़ा सा पानी डाल के अच्छा सा नरम सा एक सॉफ्ट आटा इसका लगा के रख लेंगे, मीन्स डो लगा के इसका तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे आपको पानी का बहुत ध्यान रखना है, बहुत ज़्यादा नहीं डाल देना है एक साथ, वरना जो ये है वो गीला हो जाएगा। और वैसे भी बेसन जो है हाथों में बहुत चिपकता है, तो स्टार्टिंग में आप जो है पानी कम ही रखें, जहाँ ज़रूरत लगे वहाँ थोड़ा-थोड़ा आप लगाते जाएं। तो देखिए इसी तरह मैंने जो है अपना डो लगा के तैयार कर लिया है और अब आप देख सकते हैं कि हाथों में भी ये नहीं चिपक रहा है। अगर आपके हाथों में ये थोड़ा बहुत चिपक रहा हो तो आप यहाँ पे थोड़ा सा घी और यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद हाथों को मैंने अच्छे से धो लिया है और थोड़ा सा घी मैंने हाथों पे लगा लिया है। और उसके बाद मैंने इसमें 2 पार्ट कर लिए हैं और इस तरह से लंबाई में प्रेस कर लिया है। और इस तरह छोटी-छोटी सी हम मुठियाँ बना के तैयार कर लेंगे। तो हमारे यहाँ पे तो इन्हें मुठिया बोलते हैं, आपके यहाँ पे इन्हें क्या बोलते हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो बस हमें कुछ नहीं करना है, सिंपली इसमें से थोड़ा थोड़ा आटा लेके और इस तरह तोड़ते जाना है और जो हमारी बहुत सुंदर सी शेप है वो बन के तैयार हो गई है। तो सेम इसी तरह दूसरा जो हमारा पार्ट बच गया था डो वाला, उसमें से भी हम इस तरह मुठियाँ निकाल के तैयार कर लेंगे। और आप देख सकते हैं कि इन पे कितनी अच्छी डिज़ाइन बन गई है। तो बस अब कुछ नहीं करना है, इस तरह हमने बना के रख लिया है। अब चलते हैं हम गैस की तरफ। तो यहाँ पे गैस पे रखेंगे एक कढ़ाई और उसमें हम डालेंगे देसी घी। तो आप लोग भी कोशिश करें कि इस रेसिपी को देसी घी में बनाएं, क्योंकि जब देसी घी में आप इस रेसिपी को बनाएंगे ना तो टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है, साथ में हेल्दी भी बहुत ज़्यादा होती है देसी घी से बनने वाली रेसिपी। तो आप लोग भी कोशिश करें। वैसे आप इसे रिफाइंड में भी बना सकते हैं, अगर आपके पास नहीं है तो कोई ज़रूरी भी नहीं है, तो आप अपनी सुविधा के अनुसार यहाँ पे घी का यूज़ कर सकते हैं। तो उसके बाद जैसे ही घी गर्म हो जाएगा तो हमने जो भी सारी बेसन की मुठियाँ बना के रखी हैं वो इनमें हम डाल देंगे और अच्छा कलर आने तक हम इन्हें फ्राई करेंगे। तो आपको बस इस चीज़ का ध्यान रखना है कि गैस की फ्लेम जो है वो हाई नहीं होनी चाहिए, ये अंदर तक बहुत अच्छे से कुक हो जानी चाहिए, कच्ची नहीं रहनी चाहिए, क्योंकि हमने इसमें कच्चे बेसन का यूज़ किया है, बेसन को हमने भूना नहीं था ना, तो इसीलिए आपको इन्हें अच्छे से कुक करना बहुत ज़रूरी है। तो गैस की फ्लेम आप मीडियम टू लो ही रखें और अलटते पलटते अच्छा कलर आने तक इन्हें फ्राई कर लें। तो दोस्तों यहाँ पे आप सभी से मेरी एक रिक्वेस्ट है, अगर आपको आज की रेसिपी वीडियो अच्छी लग रही हो तो नीचे एक लाइक का बटन दिया हुआ है, उसे ज़रूर प्रेस करें। आपकी वीडियो को लाइक करने से मुझे आगे वीडियो बनाने के लिए बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। तो प्लीज़ अगर वीडियो अच्छी लगे तो उसे लाइक ज़रूर किया कीजिए। और देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे बातों बातों में हमारी जो मुठियाँ हैं वो सिक के बिल्कुल तैयार हैं। इन पे बहुत अच्छा कलर आ गया है, साथ में बहुत अच्छी बेसन की खुशबू भी आ रही है। तो बस इसी तरह बाकी जो बच गई हैं ना, उन्हें भी मैं फ्राई कर लूँगी। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने इन्हें निकाल के उसी बर्तन में रख लिया है और अब जैसे ही ये थोड़ी सी ठंडी हो जाएंगी ना, इनके हम दो टुकड़े कर लेंगे, क्योंकि इन्हें एक बार हम और फ्राई करने वाले हैं। तो अंदर से ना बिल्कुल भी कच्चा नहीं रहना चाहिए बेसन, इस बात की पूरी तरह आप श्योरिटी कर लीजिए, क्योंकि अगर बेसन कच्चा रह गया ना तो रेसिपी बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगेगी खाने में। तो यहाँ पे पहले मैंने सभी को फ्राई कर लिया था और जब वो थोड़ी सी ठंडी हो गई तो उन्हें दो पीस में डिवाइड कर लिया। उसके बाद इन्हें एक बार और फ्राई कर लूँगी।
तो जब इस तरह हम इन्हें दो बार फ्राई करेंगे तो जो बेसन है वो अच्छे से पक भी जाएगा और इनका टेस्ट भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। और दोस्तों, इन सर्दियों आप इस रेसिपी को बना के स्टोर कर सकते हैं। एक महीने तक ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है। वैसे एक महीने चलती ही नहीं है क्योंकि इतनी ज़्यादा टेस्टी बनती है, झटपट से घर में ही ख़त्म ही हो जाती है। पर सर्दियों के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी है, आप बना के इसे रख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे सभी को मैंने अब इस तरह निकाल लिया है और निकालने के बाद अब इसे हम करेंगे पूरी तरह से ठंडा। तो उसी बर्तन में दोबारा से मैंने इन्हें डाल दिया है और जब ये पूरी तरह से ठंडा हो जाएगा उसके बाद मैं आपसे मिलती हूँ। और अब बचे हुए घी में हम काजू और बादाम को फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे आप जिस जिसका भी यूज़ करना चाहते हैं वो सभी चीज़ें आप यहाँ पे फ्राई कर लीजिए। अगर आप यहाँ पे गोला भी इसमें ऐड करना चाहते हैं तो आप उसे भी बारीक बारीक चॉप कर लीजिए पहले और उसके बाद उसे फ्राई कर लीजिए। तो यहाँ पे मैंने काजू और बादाम लिए हैं, दोनों को अच्छा सा गोल्डन होने तक इन्हें फ्राई कर लूँगी। गैस की फ्लेम आप यहाँ पे लो रखें, ये जलने नहीं चाहिए। तो बस अब ये फ्राई हो गए हैं, इन्हें हम निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे जो हमने ये मुठिया बना के रखी थी वो भी अब थोड़ी थोड़ी सी ठंडी हो गई हैं, पर अभी भी ये काफ़ी गर्म है। तो बस मैं इन्हें तोड़ने की कोशिश कर रही हूँ कि थोड़ी सी ये टूट जाएँ, जिसे हम अच्छे से इन्हें ग्राइंड कर पाएँ, क्योंकि अब इन्हें हम करेंगे ग्राइंड और इनका बनाएँगे एक बिल्कुल फाइन पाउडर। तो बस इस तरह तोड़ने के बाद एक ले लिया है मैंने ग्राइंडिंग जार और थोड़ा-थोड़ा इसमें डाल के ढक्कन लगा के इसे मैंने पीस लिया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसका पाउडर जो है वो बनके तैयार हो गया है, पर इसका बिल्कुल स्मूथ पाउडर जो है वो नहीं बनेगा, थोड़ा सा दरदरा टेक्सचर आएगा। तो ऐसा ही हमें अपनी रेसिपी के लिए चाहिए, एकदम दानेदार। तो सारा जो मिक्स है उसे हम निकाल के एक बड़े बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे और अब उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे मीठे के लिए कंद। तो आपके यहाँ पे इसे कंद बोला जाता है, बूरा बोला जाता है, जो भी बोला जाता है उसे आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें डाल लीजिए। तो मैंने यहाँ पे एक कप भर के इसमें कंद डाल दिया है और अब उसके बाद हम डालेंगे इसमें आधा चम्मच भर के इलायची का पाउडर और साथ में ही जो हमने ड्राई फ्रूट्स को कट करके रखा था उन्हें मैंने डाल दिया है। तो अभी मैंने आधे ही डाले हैं और उसके बाद हम यहाँ पे डालेंगे देसी घी। देसी घी मैंने वो ही यूज़ किया है जो कढ़ाई में बच गया था। बस चम्मच से आप डाल दें, पाँच छः चम्मच आप स्टार्टिंग में डालें और अच्छे से इन्हें मिक्स कर दें। और उसके बाद आपको ज़रूरत लगे तो थोड़ा-थोड़ा घी इसमें और ऐड करते जाएं, क्योंकि इतना घी हमें इसमें डालना है कि अच्छे से ये जो है वो बंधने लगे, क्योंकि इसके हम laddu बनाने वाले हैं।
तो हाथों में जब हम इस मिक्स को लें तो अच्छे से जो laddu है वो बाइंड होना चाहिए, खुलना नहीं चाहिए, इतना घी हमें इसमें ऐड करना है। तो बस थोड़ा थोड़ा मैं घी डालती जा रही हूँ और स्पैचुला की मदद से इसे मिक्स करती जा रही हूँ। तो फ्रेंड्स, जब इस तरह आप besan ke laddu बना के तैयार करेंगे तो वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। नॉर्मली हम क्या करते हैं, बेसन को भून के बनाते हैं तो उस प्रोसीजर में काफ़ी टाइम लग जाता है और हमारे हाथों में भी दर्द होने लगता है। तो जब आप इस तरह laddu बनाएंगे तो बहुत इजीली बन जाते हैं और टेस्ट जो है इनका एकदम गज़ब का आता है। तो अगर आपने कभी इस तरह laddu ट्राई नहीं किए हैं बेसन के तो एक बार आप मेरे कहने से ज़रूर बनाएं। ये दानेदार laddu जो है वो घर पे सभी को बहुत पसंद आएंगे। उसके बाद थोड़ा सा मिक्स लेना है और हथेलियों से दबाते हुए अच्छे से गोल गोल शेप दे देनी है। तो यहाँ पे मैंने थोड़े से ड्राई फ्रूट्स जो है स्टार्टिंग में बचा के रख दिए थे और उन्हें भी डाल दिया है अब इसमें मैंने। और अब इसके बाद हम इनके laddu बना के तैयार कर लेंगे। जिस साइज़ के भी आपको laddu बनाने हैं, छोटे या बड़े, उस साइज़ के आप इन्हें बना के तैयार कर लीजिए। तो मैंने तो जब ये laddu घर पे बनाए थे तो बहुत ही जल्दी ख़त्म हो गए। मैंने सोचा था कि पंद्रह बीस दिन तक चल जाएंगे, पर ऐसा हुआ नहीं, क्योंकि laddu जो है वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बने थे, घर में सभी को बहुत अच्छे लगे। तो आप भी एक बार इन्हें ज़रूर ट्राई करें, I am sure ये आपको भी बहुत अच्छे लगेंगे। तो बस ये गोल गोल laddu बना के अब तैयार कर लीजिए। तो लीजिए दोस्तों, तैयार है हमारे बहुत ही टेस्टी दानेदार शुद्ध देसी घी के besan ke laddu, जिसे हमने बहुत ही इजी तरह से बना के तैयार किया है। तो आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करें, सबको ये बहुत अच्छे लगेंगे। साथ में बहुत ही टेस्टी हैं, मुंह में घुल जाने वाले हैं। आप इन्हें महीनों तक स्टोर कर सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते हैं। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको आज की ये रेसिपी वीडियो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री होता है। तो मैं मिलती हूँ आपसे एक नई वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.